तो यार गाइस कैसे हो आप लोग? दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे से होंगे, खुशी से होंगे, मज़े से होंगे। तो काल था इंडिया वर्सेस Pakistan का Asia Cup का मैच, Super 4 का मैच। इस बार जो मैच हुआ था ना, इससे पहले पहले का दिन यानी संडे के दिन में मैच था, तो संडे का दिन के मैच जो है 24 आवर तक होके 24 25 ऐसे कुछ और आवर होने के बाद, आधा विधा होने के बाद मैच जो है खत्म हो गया था, मतलब बारिश के कारण बंद हो गया था। फिर मैच जब आ गया था नेक्स्ट दिन यानी मंडे के दिन रिजर्व डे में, और रिजर्व डे में ऐसा लगा था कि शायद कहीं ना कहीं जो है बारिश आएगा, बहुत ज़ोर से बारिश आएगा और इंडिया को इस मैच जीतना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि जो है अभी Super 4 का मैच है और टॉप 2 जो टीम है वो टीम अभी जो है फाइनल खेलने वाला है। क्योंकि मैं 2003 से मैच देख रहा हूँ, मतलब क्रिकेट देखता हूँ और I am mad about cricket records. तो 2003, 7, 8 से लेके जो है धोनी का जो एरा है उस टाइम से एक देखे मैं जो है क्रिकेट देखते रहता हूँ। और काल का जो मैच था, मैं मतलब बहुत, मुझे क्रिकेट देखना है, मुझे इंडिया Pakistan का जो मैच है देखना ही है। तो पहला दिन एकदम के एकदम पूरा का पूरा क्रिकेट देखा। पहला टाइम पे जब रोहित शर्मा का सिक्स देखा ना, दिल खुश हो गया। उसके बाद से जब शुभमन गिल का जो मैच था, जो उनका जो पारी था, है ना, कितना अच्छा जो है बंदे ने धोया था शाहीन अफरीदी को। उसके बाद थोड़ा सा जो है नसीम शाह और वर्सेस रोहित शर्मा देखने आया, बट फिर जब रोहित शर्मा खेलने लगा तब जो है ठीक ठाक हो गया। बट उसके बाद अचानक जो है 15 ओवर के बाद या फिर 16 ओवर के बाद जो है ड्रिंक्स ब्रेक हुआ। उसके बाद रोहित शर्मा गया और शुभमन गिल चले गए। बाद में जब कोहली एंड के एल राहुल आया, और के एल राहुल यहाँ पे 6 महीने के बाद आ रहे थे, 6 महीने के बाद सर्जरी था, थाई में सर्जरी था, उस सर्जरी के होने के बाद बंदा आ रहा है यहाँ पे खेलने के लिए। और एकदम लास्ट मोमेंट में, लास्ट मोमेंट में मतलब श्रेयस अय्यर को जो है दल से निकाल के जो है के एल राहुल को बना दिया जाता है, दल के अंदर कर लिया जाता है। और एक इस तरीके से बहुत सारे मीम्स भी यहाँ पे ट्विटर में, यहाँ वहाँ फेसबुक में जो है लोगों ने अपलोड करना शुरू किया कर दिया कि श्रेयस अय्यर बोल रहा है कि भाई मेरे को तो मालूम ही नहीं था कि मेरा जो है चोट है, but doctor Rahul Dravid and doctor जो है रोहित शर्मा के वजह से मुझे लगा कि मतलब उन लोगों को लगा मेरा चोट है और जो है के एल राहुल को दल के अंदर ले लिया गया। बट के एल राहुल काल के दिन में रिजर्व डे में जब खेला हुआ था, मतलब क्या बंदा था, शायद 111 का स्कोर किया और बस वही एक मैच था उनको दिखाने के लिए कि मैं फिर से जो है मतलब मैं फिर भी हूँ, मैं क्रिकेट के अंदर हूँ, मैं छोड़ नहीं गया हूँ। बहुत दिन से के एल राहुल को लेके, के एल राहुल को लेके जो है उनका समाचार होने लगा था कि के एल राहुल का अंदर जो है क्रिकेट अभी बचा हुआ नहीं है, उनको छोड़ देते हैं। और जो है 2023 वर्ल्ड कप में भी इनको जो है छोड़ देते हैं, कुछ ज़रूरत नहीं उनको लाने के लिए। बट फिर भी के एल राहुल के ऊपर रोहित शर्मा एंड राहुल द्रविड़ ने क्या बोलते हैं भरोसा दिखाया, दल में लिया और उन्होंने जो उनका काम करके दिया।
विराट कोहली का अगर बात करें कल के दिन में फोर्टी सेवन सेंचुरी उन्होंने कल करके दिखाया। उसके पीछे खाली अभी रोहित शर्मा है एंड रिकी पॉन्टिंग है। रिकी पॉन्टिंग जो कि संन्यास ले चुका है और रोहित शर्मा है थर्टी सेंचुरी लेके उनके पीछे है। सचिन पाजी के जो है फोर्टी नाइन सेंचुरी है वनडे हिस्ट्री में और उस, उनके बाद जो है विराट कोहली है फोर्टी सेवेंथ लेके। तो क्या पता शायद इस 2023 में ही शायद उनको जो है 49 सेंचुरी हो जाए। आप लोगों को क्या लगता है? क्या आप लोगों को लगता है कि इस 23 के अंदर को विराट कोहली का जो है 49 सेंचुरी या फिर 50 सेंचुरी होने वाला है? हो सकता है, कमेंट ज़रूर करना। कोहली ने मैंने देखा पहले के टाइम पे, खेलने के टाइम पे एकदम मतलब क्या बोलते हैं, डॉट बॉल पे डॉट बॉल, डॉट बॉल पे डॉट बॉल। नेक्स्ट टाइम पे देख रहा था एक टाइम पे कि कोहली ने ट्वेंटी के ऊपर डॉट बॉल खेल चुका था। के एल राहुल का मैं डॉट बॉल देखा, शायद thirty nine dot ball, thirty nine या फिर फोर्टी ऐसा कुछ डॉट बॉल खेल दिया था उन्होंने। एक बंदा जो है टाइम लेते हैं खुद को संभालने के लिए, बट उसके बाद जो खेलते हैं ना, के एल राहुल को सिक्सेस देखा मैंने, क्या मस्त सिक्सेस था। उसके बाद जब विराट कोहली का सिक्सेस मतलब लास्ट एकदम लास्ट बॉल में जो विराट कोहली ने सिक्स मारा, देखने का लाजवाब। मतलब विराट कोहली जो तीन सिक्सेस मारा ना, एकदम सामने से पटाख करके सामने से मारा, ना तो साइड में ना तो इधर। और एक चीज मुझे बहुत खराब लगा कि कल का दिन में जो है हार्दिक पांड्या को बैटिंग करना नहीं मिला। बंदे जो है एकदम हेलमेट पहन के बैठ के है और विराट कोहली मार रहा है और ये जो है ऐसा मतलब तालियाँ दे रहा है। बट फिर भी कल विराट को हार्दिक पांड्या को आना चाहिए था। बट इंडिया ने जो है दो विकेट में 356 का स्कोर कर दिया और 356 का जो स्कोर था इनका हाईएस्ट स्कोर था, हाईएस्ट जॉइंट स्कोर था। इससे पहले भी विशाखापत्तनम में जो है थ्री फिफ्टी सिक्स का जो स्कोर बनाया था इससे, इससे पहले भी इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ। बट कल का दिन में थ्री फिफ्टी सिक्स का जो मतलब मैच था ना, बहुत देखने का काबिल तारीफ था। मतलब एक दिन मैच जो है बारिश के लिए रुक जाता आधा विधा होके, फिर जो है नेक्स्ट दिन में बारिश हो रहा था, फिर जो है शायद एक घंटा दो घंटा छोड़ के मैच शुरू हुआ। आज भी मैच है, आज भी इंडिया वर्सेस श्रीलंका है। बट कहने का मुद्दा यही है, उसके बाद क्या हुआ, पाकिस्तान बैटिंग करने आए और पाकिस्तान बैटिंग करने का आने के टाइम पे थोड़ा बारिश भी हो रहा था। एक टाइम पे ऐसा लग रहा था कि ट्वेंटी एथ मतलब बीस ओवर तक अगर ये मैच चल जाए तो पाकिस्तान का बैटिंग ऑर्डर में अगर बीस ओवर तक ये मैच चल जाए ना, तो फिर जो है इसका कोई पॉइंट जो है आधा बिधा नहीं होगा। और बीस ओवर के बाद ही जो है डकवर्थ लुईस का जो प्रोसेस है डीएलएस, उसके हिसाब से जो है जो ज़्यादा रन करेगा या फिर उसके हिसाब से जो है मैच कौन हारा है कौन जीता है इसका हिसाब आ जाएगा। बट जब देखा गया कि मैच का फिफ्टीन सिक्सटीन ओवर चल रहा था, मुझे भी बहुत गुस्सा आ रहा था कि उस टाइम पे ना जाडेजा को और कुलदीप यादव को, ये दोनों को खिलाना चाहिए था रोहित शर्मा को, ताकि जल्द से जल्द जल्द से जल्द जो है ट्वेंटी एट ओवर तक पहुंच जाए। क्योंकि बीस ओवर तक चले गया उसका मतलब है इंडिया जीतेगा या फिर हारेगा। मगर अगर उस टाइम पे बारिश आ जाता था और पूरा का पूरा वॉश आउट हो जाता था पहले दिन के जैसा, तो मानो कि एकदम इतना रन करने का कोई फायदा नहीं है। बट रोहित शर्मा का एक दिमाग अच्छा था कि नहीं, मैं तो खिलाऊंगा जो है ऑल आउट जाऊंगा, ऑल ओवर ऑल आउट खेल करूंगा, सबको बॉल कराऊंगा करके। उनका दिमाग में कुछ अलग ही चल रहा था। जैसे कि पहले दिन में बाबर आजम ने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग लिया और रोहित शर्मा जैसे कि बैटिंग करने वाले थे, उनको बोला कि ठीक है भैया आप बैटिंग कर लो। तो ये एक गलत डिसीजन था, तो वो भी बैटिंग कर सकते थे, बट मुझे नहीं लगता कि Pakistan पहले बैटिंग करके उतना भी रन खड़ा कर पाता था, क्योंकि Pakistan का जो एक यहाँ पे रशीद लतीफ़ है, जो कि कल हारने के बाद, इंडिया से Pakistan हारने के बाद यहाँ पे एक स्टैटिस्टिक डाल दिया है, फोटो डाल दिया है कि Pakistan का लास्ट का जो है ट्वेंटी फाइव अगस्त से, मतलब जब से Asia Cup शुरू हुआ है, ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त से लेके सेवन सितंबर तक Pakistan का एक जो है ट्रैवल हिस्ट्री इन्होंने निकाला के दिखाया है कि ट्वेंटी फाइव अगस्त के दिन में हम्बानटोटा से कोलंबो गया है Pakistan बाई रोड। उसके बाद ट्वेंटी सेवन को कोलंबो से मुल्तान गया है बाई फ्लाइट। फिर अगेन ट्वेंटी सेवन अगस्त को मुल्तान से लाहौर पहुंचा Pakistan का टीम फ्लाइट बाई फ्लाइट। उसके बाद अगस्त ट्वेंटी एट में लाहौर से मुल्तान पहुंचा बाई रोड। अगस्त थर्टी वन में मुल्तान से कोलंबो पहुंचा टीम जो है Pakistan का टीम पीसीबी जो है फ्लाइट बाई फ्लाइट। उसके बाद सितंबर थ्री को पल्लेकेले से कोलंबो से पल्लेकेले गया बाई रोड अगस्त थर्टी वन को। सितंबर थर्ड को पल्लेकेले से कोलंबो गया बाई रोड और सितंबर थ्री को कोलंबो से फिर लाहौर गया बाई फ्लाइट और सितंबर सेवेंथ को लाहौर से कोलंबो गया बाई फ्लाइट। इसका कहने का ये मुद्दा यही है कि अगर इंडिया टीम इतना ट्रैवल करता था तो शायद कल का मैच में उतना जोशीले के साथ थ्री फिफ्टी सिक्स रन कर पाना मुश्किल हो जाता था। अगर Pakistan इतना ट्रैवल किया है इसीलिए शायद जो है Pakistan खेल नहीं पाया। और बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है, Pakistan का जो समर्थक है, जो भी कुछ Pakistan का जो फॉलोअर्स है, उन लोगों का कहना ये भी है शाहीन अफरीदी आधा बॉलर थे, नासिम शाह का जो है फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा था, फ़हीम का जो है फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा था, और कौन कौन बॉल किया, इफ्तियार अहमद, इफ्तिकार, और कौन बॉल किया। तो ये जो तीन चार दो बंदे जो है जो है ऑलराउंडर है, वो फुल टाइमर नहीं है। तो मतलब उनका कहना था कि इंडियन बल्लेबाजों ने, इंडियन बैट्समैन ने खाली 1.65 उन्होंने हिसाब दिखाया, इतना मतलब एक भी मतलब एक दो अच्छा बॉलर के पीछे खेला है, उसके बाद ही का जो बॉलर है बेकार है। बट इंडिया का जोश ही अलग था। कभी भी इंडिया अगर मतलब साउथ अफ्रीका के साथ खेले या फिर ऑस्ट्रेलिया के साथ खेले, उस टाइम पे जोश अलग होता है। जब India Pakistan के साथ खेलते हैं ना, तब जोश एक अलग ही मतलब चरम सीमा में रहता है। वो कहता है ना कि सातवां आसमान, तो सातवां आसमान में रहता है इंडिया का सीमा कि हाँ मुझे ये मैच जीतना नहीं है। बाप का ही बाप होता है, बेटे के सामने बाप को हारना नहीं है। तो India Pakistan का जो मैच रहता है, कभी भी रहता है, उस टाइम पे है ना, इंडियन को पकड़ना मुश्किल ही है। मतलब वो कहना, डॉन का एक डायलॉग है ना, डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। इस तरीके से India Pakistan का मैच में Pakistan को जीतना और इंडिया को हारना कहीं ना कहीं सही मतलब होता नहीं है। पर फिर भी कल का मैच बहुत ख़राब चल रहा था क्योंकि अगर बारिश हो जाता था तो हमें जो है वन वन पॉइंट का डिवाइड होता था। बट जब ट्वेंटी ओवर हो चुका है उसके बाद से लगा सके हैं अभी अगर डीएल प्रोसेस भी आ जाए, डीएलएस प्रोसेस भी आ जाए तो फिर भी जो है इंडिया जीतेगा, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट ओवर तक शायद इंडिया जो Pakistan का स्कोर था जितना था उनको चाहिए होता था शायद वन एट्टी नाइन कुछ कुछ रन चाहिए होता था। बट उस टाइम पे इन जो Pakistan का स्कोर चल रहा था शायद कहीं ना कहीं हंड्रेड के करीब करीब था। तो कहीं ना कहीं मुझे लगा था कि चलो चलो अभी अगर बारिश भी आ भी गया और डीएलएस के हिसाब से अगर जितना कोई कौन जीता है कौन हार गया है घोषणा करना भी था तो इंडिया जीतेगा जरूर। तो काल का दिन का मैच बहुत अच्छा था। काल का दिन में कोहली ने जो है अपना खुद का थर्टीन थाउजेंड इंटरनेशनल रन बनाया। मतलब संडे के दिन में जब के एल राहुल और विराट कोहली खेलने में लगा उतरा था तब मुझे कभी नहीं लगा था कि के एल राहुल सेंचुरी बनाएगा और विराट कोहली भी सेंचुरी बनाएगा। बट काल का दिन का मैं पूरा पूरा मैच देखा, परसों का दिन का ही पूरा पूरा मैच देखा मैंने, और आज भी एकदम मुहिर हूँ कि देखना है मुझे श्रीलंका का मैच, श्रीलंका वर्सेस इंडिया। बहुत सारे रिकॉर्ड्स कल जो है इंडिया ने तोड़ा है, मतलब इंडिया तोड़ा है, इंडिया वालों ने माना बनाया है। के एल राहुल का हाईएस्ट स्कोर था 112, एक सौ तेरह कुछ हाईएस्ट स्कोर था, बट उसने कल जो है 111 ही मार पाया। विराट कोहली 94 शायद बॉल में एक सौ वन ट्वेंटी टू का एक स्कोर खड़ा कराया, उसमें से तीन छक्का था। और इंडिया ने कल 228 के रन के रन से Pakistan को हराया। इससे पहले का शायद कुछ 120 कुछ रन था और 80 रन का कुछ ऐसा था, मतलब 200 से ऊपर रन से हराने वाला पहली बार हुआ Pakistan को हराना। बहुत सारे कुछ कल रिकॉर्ड्स बना, बहुत अच्छा लगा। एक चीज़ का मैं मिस किया था वो था सूर्या कुमार यादव का बैटिंग। तो मतलब देखोगे ना वन साइडेड मैच हुआ, इंडिया में खेलने गया खेलने गया खेलने गया बल्लेबाजी करने गया, एकदम थ्री फिफ्टी सिक्स रन मार दिया। पहला दिन में शायद 120 के स्कोर 124 ऐसा कुछ स्कोर था। नेक्स्ट दिन जब बैटिंग करने आते हैं मतलब 25 ओवर का मतलब एक मैच समझो, और 25 ओवर के मैच में इन्होंने कितना मार देता है, 220 समथिंग मार देता है, 220 हाँ 230 समथिंग मार देता है इंडिया वालों ने। तो कहीं ना कहीं ये जो है एक ट्वेंटी ट्वेंटी का मैच था, ट्वेंटी टी ट्वेंटी का मैच था, देखने में बहुत अच्छा लगा था। और ट्वेंटी ट्वेंटी का मैच में के एल राहुल विराट कोहली ये दोनों का बैटिंग कल जो है बस मस्त लगा, दिल का बहुत खुश लग रहा था। बहुत कुछ कहना था आप लोगों के साथ, बहुत सारे कुछ रिकॉर्ड्स वगैरह में बात करना था, बहुत सारे कुछ मतलब मैं कल जो मैच था पूरा के पूरा मतलब इंडिया का बैटिंग भी पूरा पूरा देखा, उसके बाद इंडिया का बॉलिंग भी पूरा पूरा मैंने देखा। ऊपर से मेरा बीवी जो है मेरा ऊपर चढ़ गया था क्योंकि मैच बंद करो, मैच देख के तुम्हें क्या फ़ायदा है, और देखो मुझे खुशी मिलता है मैच देख के मुझे खुशी मिलता है, इंडिया जीतने वाला है, तो ये खुशी दिल के अंदर था। तो लास्ट में जब इंडिया जीता, और हाँ लास्ट में एट विकेट गंवाने के बाद जो है Pakistan जो है ऑल आउट हो जाता है, क्योंकि उनके टीम में दोनों बंदा ऐसे थे कि वो जो है बैटिंग करने के लिए आने नहीं, आप नहीं पाते थे, क्योंकि दोनों का भी चोट लग गया था, दोनों का बहुत ज़्यादा चोट लग गया था और वो दोनों बैटिंग करने के आना नहीं चाहते थे या फिर आ नहीं सकते थे। तो आठ विकेट गंवाने के बाद जब एट विकेट गिर गया Pakistan का, तब जो है इंडिया वालों ने मतलब जीत गया, सभी जो है हैंडशेक करना शुरू कर दिया। उससे पहले अग्गा सलमान, अग्गा सलमान ऐसे कुछ बैटर्स थे, उनका जो है जादू का जादू का बॉल था या फिर कुलदीप यादव का बॉलिंग में शायद यहाँ पे बंदे को लगता है कटक से यहाँ के मार, मरने गया बैटिंग और बैटिंग का बॉल आके जो है यहाँ मर गया और एकदम से एकदम जो है खून बहने लगा, खून बहने लगा। उस टाइम पे के राहुल पहला बंदा था जो पहला बार मतलब एकदम पहले उसके बाद सामने गया और उसको जो है दिखा, उसके सर से टोपी खोला, टोपी को नीचे उतारा और उसको जो है बाद में जो डॉक्टर वगैरह आए। कल कुलदीप यादव का जो बैटिंग अगर बॉलिंग का अगर बात किया जाए तो बंदों ने शायद आठ ओवर मैच, आठ ओवर किया था, उसके अंदर शायद बंदों ने जो है पाँच विकेट ले लिया था, फिफ्थ विकेट। और बंदे का ये जो है शायद सेकेंड या फिर थर्ड फाइव फर था, पाँच विकेट का लिया था, एकदम से एकदम पाकिस्तान वाले के एकदम धराशायी करके दिया था। मोहम्मद सिराज को कल विकेट नहीं मिला, बहुत <laughs> खराब की बात है। और रविंद्र जडेजा को भी विकेट नहीं मिला था, हार्दिक पांड्या का विकेट मिला था। तो काल का दिन का जो मैच था एकदम से एकदम एकदम मतलब क्या बोलूँ, इस मैच को अगर तुम हाईलाइट में बाद में देखोगे ना मस्त खुशी आएगा। और ये 2023 का Asia Cup था, 2003 से मैं मैच देख रहा हूँ, 20 साल से मैं क्रिकेट खेल देख रहा हूँ, क्रिकेट के बारे में मैं मैड हूँ अभी तक। अभी मैं मार्केटिंग के अंदर हूँ, अभी मैं मार्केटिंग का वीडियो बनाता हूँ, बट क्रिकेट का मतलब सुनते जाओ तो मेरा दिमाग खराब हो जाता है। उस टाइम मुझे क्रिकेट ही देखना है, उसका कुछ भी करना ही नहीं है। तो इस तरीके से क्रिकेट का भूत मेरे अंदर सवार है। तो कल का मैच देखा, बहुत सारे कुछ अच्छा लगा, बहुत सारे कुछ चीज़ था जिसको अंदर मैंने लिया, खुद के अंदर देखा और बहुत सारे रिकॉर्ड्स के बारे में आप लोगों से बात किया। और हाँ, ये जो मैच था ना, आने वाला बहुत दिन तक जो है ये इसका जो है खुशी, इसका जो है गूंज, इसका जो है जो रिकॉर्ड्स वगैरह है ना, दिल में गूंजता रहेगा। 2023 Asia Cup चल रहा था और इंडिया Pakistan मैच, पहला दिन में बारिश, फिर जो है सेकेंड रिजर्व डे में चले जाते हैं और इंडिया को फिर से काल आज का रात में 12 बजे तक खेला, फिर आज जो है दो बजे से फिर से जो है मैट में उतरना पड़ेगा। यानी रात को 12 बजे तक खेलना बंद किया, फिर जो है दोपहर दो में उतरना पड़ेगा, मतलब चौदह घंटे के बाद फिर से जो है श्रीलंका को खेलना पड़ेगा। और श्रीलंका अभी जो है बहुत ही अच्छा फॉर्म में है, ट्रीमेंडस रिजल्ट में है, ट्रीमेंडस फॉर्म में है श्रीलंका, और श्रीलंका को आज खेलना पड़ेगा, देखते क्या होता है। बट एज ये इंडिया का अनभक्त होने के नाते मुझे तो मालूम है कि भाई सही आज इंडिया फिर से जीतेगा, श्रीलंका को बीट करेगा और इंडिया जो है टॉप में रहेगा। उसके बाद जो है चौदह सितंबर के दिन में, हाँ फोर्टीन सितंबर के दिन में फिर से जो है इंडिया को खेलना पड़ेगा, नहीं फोर्टीन नहीं फिफ्टीन सितंबर का शायद बांग्लादेश के साथ। और मुझे मालूम है कि बांग्लादेश को फिर से हराएगा। तो इंडिया जो है छः पॉइंट लेके 2023 का Asia Cup में टेबल है उसमें फास्ट रहेगा। ये मेरा हिसाब है, मेरा कैलकुलेशन है, मेरा जो है गुड विशेष बोल सकती हो, मेरा जो है देखना है श्रीलंका को हराएगा और बांग्लादेश को हराएगा। और आप लोगों को क्या कहना है जरूर से जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट में भर दो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, और इस तरीके से वीडियोस पाने के लिए आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल में और मेरा फेसबुक पेज में प्रोफाइल में जो है बने रहो। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। फॉलो नहीं किया मुझे फेसबुक में तो फॉलो कर लो अभी के अभी।